गाइस तो मुझे पता है काफ़ी रात हो चुकी है और सच में मैं इतनी रातों को वीडियो नहीं बनाता हूँ। मैं जब भी कोई रात को movie देख के आता हूँ तो उसका सुबह ही review करता हूँ। लेकिन इस वीडियो को बनाने से मैं खुद को रोक नहीं पाया क्योंकि अभी थोड़ी देर पहले मैं stree 2 का पेड प्रीव्यू देखकर आया हूँ और सच में यार अच्छे खासे पैसे लग गए इसके पेड प्रीव्यू को देखने के लिए। आ, कल देखता movie तो थोड़ी सस्ती पड़ती, लेकिन फिर भी मैंने सोचा देख के आते हैं क्योंकि मैं एक्साइटेड था। मतलब जब स्त्री आई थी तो मुझे पर्सनली उस movie से कुछ ज़्यादा उम्मीदें नहीं थी, इवन Shraddha kapoor को भी उम्मीदें नहीं थी। अगर आप उस टाइम की उनकी टाइमलाइन को देखोगे तो उन्होंने स्त्री को काफ़ी जल्दी ख़त्म करा था क्योंकि उनको बत्ती गुल मीटर चालू करनी थी। आ, एक movie है जिसका नाम भी शायद आपको याद ना हो, वो movie करनी थी। इसके कारण उन्होंने स्त्री को काम का टाइम काफ़ी कम दिया था, लेकिन स्त्री एक ब्लॉकबस्टर निकली और सच में उस टाइम उस movie ने रेज बना दिया था। मतलब सच में एक माहौल बना दिया था कि stree 2 को, स्त्री को उस टाइम काफ़ी सारे लोग उस साल की सबसे बेस्ट movie बोल रहे थे। इसी कारण से एक कनेक्शन बना हुआ था इन कैरेक्टर के साथ, तो मैंने सोचा देखने चाहते हैं और मैं देखकर आ गया हूँ इस movie को। और सच बताऊँ ये movie अच्छी है, बहुत ज़्यादा अच्छी तो नहीं बोलूँगा, लेकिन अच्छी डेफिनेटली, क्योंकि कॉमेडी क्लिक करती है। कहानी वहीं से कंटिन्यू की जाती है जहाँ पे पहला पार्ट एंड हुआ था। आ, कुछ चीज़ें नहीं आती हैं, जैसे कि जो विलन है सिरकटा, जिसके बारे में ट्रेलर में ही बता दिया गया है, इसी कारण से मैं भी बात कर रहा हूँ। सिरकटा आ जाता है चंदेरी में, और Shraddha kapoor कौन है, कहाँ गायब हो गई थी, एग्जैक्टली उसकी आइडेंटिटी क्या है, ये सब जानने के लिए आपको ये movie देखनी पड़ेगी। अगर मैं इसकी स्क्रीन प्ले की बात करूँ तो पर्सनली मुझे इस movie का स्क्रीन प्ले अच्छा लगा है, क्योंकि जिस तरह से movie स्टार्ट होती है अपनी पूरी सिचुएशन को स्टैब्लिश करती है, हमें कैरेक्टर्स के साथ इंट्रोड्यूस कराया जाता है, बताया जाता है ये कैरेक्टर्स किस तरह के हैं, किस सिचुएशन में क्या कुछ कर रहे हैं, इनकी पास्ट लाइफ में क्या कुछ हुआ था, अभी क्या चल रहा है, वो सारी चीज़ें इतनी इंटरेस्टिंग तो हैं कि हमारे स्टार्टिंग से इस movie में ठीक ठाक से कनेक्शन बन जाता है और हम जानना चाहते हैं कि अब आगे क्या होने वाला है और कैसे होने वाला है। फिर जिस तरह से movie आगे बढ़ती है, अपनी पूरी सिचुएशन को एक्सप्लोर करती है, वो सारी चीज़ें देखने में भी ठीक ठाक लगती हैं। ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता कि हम पूरी तरह से इस movie में इन्वेस्ट हो चुके हैं और जो कुछ भी चल रहा है वो हमें एज ऑफ द सीट तक लेके आ गया, ऐसा नहीं होता है। लेकिन हाँ, हम बोर कहीं भी नहीं होते और हमें मज़ा आ रहा होता है इस movie को देखने के दौरान, क्योंकि इस movie की जो कॉमेडी है पर्सनली मुझ पर काफ़ी ज़्यादा अच्छे से क्लिक हो रही थी। मैं काफ़ी सारे सीन्स पर हंसा हूँ खुलकर, जो कि बहुत कम होता है। और मुझ, मैं बोलना चाहूँगा कि कॉमेडी काफ़ी ज़्यादा सब्जेक्टिव होती है, हो सकता है आपको हंसी ना आए, लेकिन पर्सनली मुझे तो काफ़ी हंसी आई है। बात करूँ कैरेक्टर डेवलपमेंट और कैरेक्टर्स के बीच डायनामिक्स की, सभी कैरेक्टर्स में हमें अच्छी खासी ग्रोथ देखने को मिलती है, जिसके कारण हम इन कैरेक्टर्स के थोड़ा और कनेक्ट हो पाते हैं। जो कैरेक्टर्स के बीच डायनामिक्स है वो इस सीरीज, इस movie की असली जान थे। आ, सच में इन सभी के बीच जो डायनामिक्स थे वो देखने में काफ़ी ज़्यादा मज़ा आता है। ट्विस्ट एंड टर्न्स की बात तो मैं ज़्यादा नहीं कर पाऊंगा क्योंकि ट्विस्ट एंड टर्न्स ज़्यादा है नहीं। हम इस movie को काफ़ी आराम से प्रेडिक्ट करते चले जाते हैं, हमें काफ़ी पहले से पता होता है कि आगे जाके क्या कुछ हो सकता है। और भी काफ़ी सारी चीज़ें जिन पे बात की जा सकती है, लेकिन अगर मैं उन चीज़ों पे बात करने गया तो स्पॉइलर दे बैठूंगा, इसलिए मैं उन चीज़ों पे बात नहीं कर रहा हूँ। जो मिस्ट्री है वो इस movie का सबसे बड़ा फ्लॉ है मेरे हिसाब से, क्योंकि वो काफ़ी आराम से रिवील हो जाती है और हम पहले से ही समझ जाते हैं कि ये movie किस डायरेक्शन में जा रही है। तो मेरे ख्याल से मिस्ट्री को थोड़ा और बेहतर तरीके से लिखा जा सकता था। बात करो एक्टर्स की परफॉर्मेंस की तो सभी एक्टर्स का काम अच्छा है, पर चाहे आप किसी की बात करो पर्सनली मुझे सभी एक्टर्स का काम पसंद आया है। जहाँ तक बात है डायरेक्शन और एडिटिंग की, डायरेक्शन अच्छा है, मेरे ख्याल से थोड़ा और बेटर होना चाहिए था, क्योंकि ओवरऑल कहानी में काफ़ी ज़्यादा दम था, लेकिन कहीं ना कहीं वो एक लैक ऑफ कॉन्फिडेंस दिखता है डायरेक्शन में, और उन्होंने उन चीज़ों को ज़्यादा रखा है जिसके कारण स्त्री चल गई थी। इसी कारण से मुझे लगता है एक जो फ्रेश वॉइस होता है ना, उसकी कहीं ना कहीं कमी दिख रही थी। जो एडिटिंग है वो मुझे ठीक ठाक लगी। बात करूँ प्रोडक्शन क्वालिटी की तो वीएफएक्स कुछ जगह अच्छे लगते हैं, लेकिन कुछ जगह ख़राब भी लगते हैं। ओवरऑल प्रोडक्शन क्वालिटी अच्छी थी। तो ओवरऑल अगर आप लोगों को स्त्री पसंद आई थी, stree 2 देखने का मन है, देख सकते हो, मज़ा आएगा आपको। लेकिन आप बहुत ज़्यादा उम्मीदें लगा के मत जाना। डेफिनेटली जो इसके कॉम्पिटिशन्स हैं जो कल रिलीज़ होने वाले हैं, उनसे मैं बेहतर मानूंगा कि ये movie शायद उनसे बेहतर है, लेकिन देखते हैं कल वो मूवीज़ कैसी निकलती हैं, उन पर अभी से बात नहीं करते हैं। लेकिन हाँ, जहाँ तक बात है स्त्री की, आप देख सकते हो, आप बोर तो नहीं होंगे। और अगर आप लोगों ने ये movie देख ली तो मुझे कॉमेंट्स में जरूर बताना कि आपको ये movie कैसी लगी। बाकी मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।